Everyone, day twenty of sixty days basic English speaking course में आपका स्वागत है। मैं हूं आर के रंजन और आप देख रहे हैं studymate english adda. Okay so दोस्तों, आज है इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स का बीसवां दिन और गाइस आज के दिन मैं आपको एक टेस्ट लेने वाला हूं। ओके दोस्तों, यानी क्या बोले तो सरप्राइज टेस्ट है। यानी गाइस आज मैं आपको टेस्ट टू पॉइंट ज़ीरो लेने वाला हूं। ओके सो गाइस चलिए टेस्ट टू पॉइंट ज़ीरो की पूरी जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर गाइस आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाए। ओके तो चलिए गाइस सेशन को शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए हुए। So let's get started. Okay दोस्तों, तो चलिए गाइज आज के जो सेशन उसको शुरू करते हैं। तो गाइज आज क्या है, तो आज है test two point zero, test two point zero. Okay guys, और गाइज आज के जो सेशन है, यानी आज जो मैं आपको टेस्ट लेने वाला हूँ, ये टेस्ट कुछ इस प्रकार का रहेगा। यानी गाइज मैं आपको इंग्लिश में क्वेश्चन दूंगा और वो आपको प्रत्येक क्वेश्चन का थ्री ऑप्शंस भी आपको गिवन रहेगा। यानी मैं आपको इंग्लिश में क्वेश्चन दूंगा और हिंदी में आपको आंसर करना है। ओके, यानी जो मैं आपको क्वेश्चन दूंगा इंग्लिश में, उसका हिंदी में कौन सा आंसर होगा ऑप्शन में से, वो आपको सेलेक्ट करके विद इन फाइव सेकेंड, यानी पाँच सेकंड के अंदर आपको आंसर करना है। मैं आपको पाँच सेकंड का टाइम दूंगा। ओके दोस्तों, चलिए तो गाइस क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन रहा ये। ओके, क्वेश्चन क्या है, तो Sachin plays good, Sachin plays good, आपके ऑप्शंस ये दिए हुए हैं। तो चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है, one two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा ये। ओके चलिए गाइस, ये आपका ऑप्शन क्या है, बी नंबर ऑप्शन होगा क्या, सचिन अच्छा खेलता। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, सचिन अच्छा खेलता। देखिए गाइस जब वी फाइव यानी भर में एस या ई एस लगता है तो वो सिंपल का प्रेजेंट होता है और उसमें लास्ट में क्या आता है, ता है, ती है, ते है। क्लियर है। चलिए अब दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो दूसरा नंबर क्वेश्चन है ये, तो क्या है, had he gone to Mumbai, had he gone to Mumbai. आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, चलिए इसमें से आपको आंसर करना है। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है, one two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C क्या है, तो क्या हुआ मुंबई जा चुका है, क्या हुआ है मुंबई जा चुका है। ओके गाइस देखिए क्या है, क्या हुआ मुंबई जा चुका था है। ओके गाइस क्या है, था। देखिए जब गाइस हैड और प्लस we three लगता है, हैड और we three लिखा हो तो गाइस होता है पास्ट का परफेक्ट tense और उसका आईडी क्या होता है, चुका था, चुकी थी, चुके थे। सो इसका राइट आंसर क्या हुआ, क्या हुआ मुंबई जा चुका था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस थ्री नंबर। तो थ्री नंबर क्वेश्चन रहा ये।
चलिए क्वेश्चन क्या है, three number three number question है he has been living here since childhood. Okay, आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, चलिए आपको आंसर करना है। One two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा option number A. Right answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो गाइस इसका आंसर क्या होगा, वह यहाँ बचपन से रह रहा है। ओके देखिए गाइस जिसमें क्या है, से रहा है, से रही है, से रहे हैं लिखा रहेगा, उसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस हैज या है प्लस बीन, यानी हैज है प्लस बीन प्लस वर्ब में I N G लगता है किसमें, जब से रहा है, से रही है, से रहे हैं रहता है तब, यानी प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहा फोर नंबर, ये फोर नंबर क्वेश्चन क्या है, have you eaten the food, have you eaten the food. आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, चलिए आंसर करना है। One two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा right answer, option number A. क्या होगा, क्या तुम खाना खा चुके हो, क्या तुम खाना खा चुके हो। क्लियर है गाइस। देखिए हैव या हैज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म जिस सेंटेंस में आती है उसको बोलते हैं present perfect tense, और उसका आईडी होता है चुका है, चुकी है, चुके हैं, इसलिए वो इंट्रोगेटिव है, चुका है, चुकी है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन रहा ये। ओके क्या है question, birds flew, birds flew. Okay आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, चलिए गाइस इसको आपको आंसर करना within five second. One two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा option number C, option number C, चिड़िया उड़ी, चिड़िया उड़ी। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो सिक्स नंबर क्वेश्चन रहा आपका ये। ओके सिक्स नंबर क्वेश्चन ये क्या है, Sachin did not come here, Sachin did not come here. आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, चलिए आपको आंसर करना guys. One two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा option number B, option number B. Clear है। चलिए क्या होगा, सचिन यहाँ नहीं आया, सचिन यहाँ नहीं आया। देखिए गाइस जिसमें डिड लगता है उसको बोलते हैं सिंपल का पास्ट, ठीक है, वो क्या बोलते हैं, सिंपल का पास्ट। तो सिंपल का पास्ट का फॉर्मूला होता है, आईडी होता है गाइस क्या, जिसके लास्ट में क्या हो, आ ई ए की आवाज आती है। ओके तो देखिए सचिन यहाँ नहीं आया, आया में आ मैंने आया, यो में क्या है गाइस मात्रा के रूप में आ रहा है, इसलिए आ की आवाज आ रही है, इसलिए क्या हुआ, सिंपल का पास्ट होगा। क्लियर है गाइस, आपको फटाफट सभी क्वेश्चन का आंसर करते जाना है। ओके चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो सेवन नंबर क्वेश्चन रहा ये। ओके गाइस चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है कि he will be sleeping, he will be sleeping. आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है। One two three four and five. So guys आपका आंसर होगा option number C. Option number C क्या होगा? वह सो रहा होगा। देखिए गाइस जिसमें will be plus I N G लगता है उसका आईडी होता है, इस फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस है उसका आईडी होता है रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। क्लियर है? चलिए अब क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। तो गाइस क्वेश्चन नंबर एट रहा ये। ओके, क्या है question eight? He will have gone, he will have gone. चलिए आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, आंसर करना है। One two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा option number B. Option number B क्या होगा? वह जा चुका होगा। देखिए गाइस जिसमें will plus have plus V three लिखा रहता है तो उसको कहते हैं फ्यूचर परफेक्ट। उसका आईडी होता है चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, आ होगा, ई होगी, ए होंगे, लिया होगा, दिया होगा, किया होगा। इसलिए क्या है? चुका होगा, इसलिए ये बी नंबर आंसर होगा। क्लियर है? चलिए अब क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन रहा ये। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है? क्वेश्चन नंबर नाइन है I will not fly the kite today, I will not fly the kite today. Okay, चलिए आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, आंसर करना है। One two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा option number B. Option number B क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, मैं आज पतंग नहीं उड़ाऊंगा। देखिए गाइस शैल या will plus shall या विल क्या होगा? शैल या will plus verb की फर्स्ट फॉर्म रहती है तब उसको कहते हैं सिंपल का फ्यूचर। उसका आईडी होता है गा गे गी जिसके लास्ट में लिखा रहेगा। ओके चलिए सो गाइस क्या होगा? मैं आज पतंग नहीं उड़ाऊंगा। नेक्स्ट टेन नंबर क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो टेन नंबर है ये, टेन नंबर क्वेश्चन ये क्या है क्वेश्चन गाइस टेन नंबर कि why should I go, why should I go. चलिए इसका राइट आंसर करना है आपको, ऑप्शंस दिए हुए हैं one two three four five. So guys इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C क्या है? मुझे क्यों जाना चाहिए, मुझे क्यों जाना चाहिए। देखिए गाइस यहाँ डब्ल्यू एच वाला है और शुड मतलब चाहिए होता है, इसलिए इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? देखिए गाइस मैंने आपको आज से पहले ही नहीं गाइस क्या मैंने आपको tense अच्छे से पढ़ा दिया है, कैन वाला और चाहिए वाला भी बता दिया है और डब्ल्यू एच फैमिली का जो भी वर्ड होगा वो भी बता दिया है। ओके गाइस उसके बाद क्या जो मॉडल वर्ब होते हैं ये भी बता दिया है, कंजंक्शंस का यूज क्या होता है ये भी मैंने बता दिया है। ओके गाइस यानी जितना भी आज से पहले गाइस मैंने यानी उन्नीस डे तक का जो भी मैंने वीडियो बता दिया है, जो भी क्लास दे दिया है, उसी में से आज गाइस मैं आपको टेस्ट ले रहा हूँ। ओके यानी उन्हीं सारे क्लासेस में से ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। ओके दोस्तों, सो गाइस अगर आपने उस पूरा वीडियो को नहीं देखा है तो आप जरूर उस पूरा वीडियो को देख लें। ओके चलिए तो गाइस इलेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो इलेवन नंबर क्वेश्चन रहा ये।
इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या है गाइस, तो क्वेश्चन है whose mobile are you using, whose mobile are you using. So guys आपके ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है, one two three four and five. So guys का राइट आंसर होगा option number A. Option number A क्या होगा, तुम किसका मोबाइल चला रहे हो, तुम किसका मोबाइल चला रहे हो। ये देखिए गाइस मैंने डब्ल्यू एच फैमिली का जो डे पढ़ाया था उसमें गाइस मैंने बता दिया था क्या कि जब स्ट्रक्चर क्या हो, सब क्या हो स्ट्रक्चर डब्ल्यू एच प्लस सामान, डब्ल्यू एच प्लस सामान। तो देखिए हुज मोबाइल सामान है, हुज क्या डब्ल्यू एच है, तो ये क्या है, इसका मतलब क्या है, ये क्या डब्ल्यू एच प्लस सामान वाला स्ट्रक्चर से बन रहा है। तो होगा गाइस क्या, तुम किसका मोबाइल, देखिए हुज मैंने किसका मोबाइल, ये सामान है, किसका मोबाइल यानी क्या है डब्ल्यू एच के बाद सामान है, तो इसलिए ये राइट आंसर हो गया। क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस, तो देखिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन रहा ये। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या है guys, how much money did you spend, how much money did you spend. आपके ऑप्शंस दिए हुए, चलिए ऑप्शन आंसर करना है guys, one two three four and five. So guys का राइट आंसर होगा option number C. Option number C क्या होगा, तुमने कितने पैसे खर्च किए, तुमने कितने पैसे खर्च किए। देखिए गाइस जिसमें डिड लग जाता है वो सिंपल का पास्ट होता है और उसका आईडी होता है आ ई ए की आवाज आए, ओके, आ ई ए की आवाज आए। और खर्च करना का होता है स्पेंड का मतलब होता है खर्च करना, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए अब थर्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन रहा ये, क्या है क्वेश्चन थर्टी नंबर कि why does she cry, why does she cry. आपके ऑप्शंस रहा ये। चलिए ऑप्शन आपके टाइम स्टार्ट होते हैं, one two three four and five. So guys का राइट आंसर होगा option number C. Option number C क्या होगा गाइस कि ऑप्शन नंबर सी क्या है, वह क्यों चिल्लाती है, वह क्यों चिल्लाती है। देखिए गाइस डज लगा हुआ है, इसका मतलब क्या सिंपल का प्रेजेंट है और उससे पहले डब्ल्यू एच का प्रयोग किया गया है, इसलिए डब्ल्यू एच वाला क्या है, वाई का अंग्रेजी होता है क्यों, तो वह क्यों चिल्लाती है, इसका राइट आंसर होगा। ओके, सिंपल प्रेजेंट का आईडी होता है ता है ती है ते है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी नंबर देखते हैं गाइस। तो फोर्टी नंबर क्वेश्चन रहा ये। ओके चलिए क्या है question guys forty number, how will he be coming, how will he be coming. आपके ऑप्शंस रहा ये। चलिए टाइम स्टार्ट होता है, one two three four and five. So guys का राइट आंसर होगा option number A. Option number A क्या है गाइस कि वह कैसे आ रहा होगा, वह कैसे आ रहा होगा। अब देखिए गाइस जिसमें क्या विल पर या सेल प्लस बी प्लस भर में I N G लगा रहता है तो उसका आईडी होता है रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। और ये हाउ यानी क्या डब्ल्यू एच वाला है तो डब्ल्यू एच वाला आंसर हो जाएगा right answer option number A. How का मतलब होता है कैसे।
चलिए गाइज अब लास्ट क्वेश्चन देखिए, fifteen number and last question क्या है गाइज। तो अब फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन रहा ये क्या है गाइस कि Sachin ran, Sachin ran. Okay आपके ऑप्शंस रहा ये। चलिए टाइम स्टार्ट होता है, one two three four and five. So guys का राइट आंसर होगा option number C, option number C, Sachin दौड़ा, सचिन दौड़ा। देखिए guys subject plus V two, ran, run का we to है, run ran run, run ran run, तो रैन we to है, तो we to होता है गाइस क्या, सब्जेक्ट प्लस we to ये सिंपल का पास्ट, और उसका आईडी होता है आ ई ए की आवाज आती है लास्ट में, तो दौड़ा आ की आवाज आ रही है, इसलिए इसका राइट आंसर सी होगा। क्लियर है? सो गाइज I hope कि आपको गाइज अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ये आज का टेस्ट क्या था। ओके गाइज आप जरूर बताना कि आपको टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन था, फिफ्टीन मार्क्स का था, आपने फिफ्टीन में से कितना नंबर गेन किया। अगर गाइज आप फिफ्टीन में टेन नंबर लाए हैं तो आप पास माने जाएंगे, अगर आप टेन से कम हैं तो आप फेल माने जाएंगे। ओके दोस्तों, तो गाइज आप जरूर बताना कि आपको फिफ्टीन में से कितने मार्क्स आए हैं, कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर कर देना। Okay guys, so I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ओके दोस्तों, तो चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.